लाइफ आपको ठोकर मारकर गिराती ज़रूर है, लेकिन लाइफ आपको कभी भी हराती नहीं है। हार मानना हमारी चॉइस होती है, हार हम खुद मानते हैं कि अब मैं कुछ नहीं कर सकता, बाजी पलट चुकी है, गेम मेरे हाथ से निकल चुकी है, तो फिर गेम आपके हाथ से निकल जाती है। वो आपको ना मिले ये हो सकता है, लेकिन ये एक बार हो सकता है, दो बार हो सकता है। फिर से खड़े हो जाते हो, फिर से मेहनत करते हो। आपके दिमाग में होता है कि ये चीज़ मुझे चाहिए ही चाहिए, ना मिलने का सवाल ही पैदा नहीं होता, चाहे कुछ भी हो जाए, इसे हासिल करके ही रहूँगा। तो फिर वो चीज़ आपको ना मिले ऐसा हो ही नहीं सकता। यही वो फ़ैसला कुन लम्हा होता है जो हमारी कामयाबी या नाकामी का, हमारी जीत या हार का फ़ैसला करता है। इसे हासिल करके ही रहूँगा, तो फिर वो चीज़ आपको ना मिले ऐसा हो ही नहीं सकता। और ये लम्हा आपके हाथ में होता है कि क्या आप इस ठोकर को, इस हार को, इस दर्द को पी कर आगे बढ़ने को तैयार हैं। क्या आपका ये माइंडसेट है कि जब तक तोड़ूंगा नहीं तब तक छोड़ूंगा नहीं, जब तक जीतूंगा नहीं तब तक पीछे नहीं हटूंगा। क्या आपका माइंडसेट है कि मुझे चाहिए ही चाहिए? तो अगर ऐसा है तो यही वो लम्हा है जब आप निन्यानवे फ़ीसद लोगों से निकलकर एक फ़ीसद वाले लोगों में आ जाओगे। एक कमान को जितना ज़्यादा खींचे तीर इतना ही दूर जाएगा। इंसान को जितनी बड़ी मुसीबत मिलेगी इतना ही ज़्यादा वो मजबूत होगा। जितनी बड़ी इसे नाकामी होगी कामयाबी इतनी ही बड़ी मिलेगी। शर्त सिर्फ ये है कि लाइफ अगर आपको ठोकर मारकर गिराए तो फिर से खड़े हो जाओ। जब ज़िंदगी आपको चैलेंज दे तो हर चैलेंज को कबूल करो। अपने रब से कभी आसानी ना मांगो, बल्कि मुश्किलों से लड़ने का हौसला मांगो, क्योंकि मुश्किल की चोटी से ही कामयाबी का सफ़र शुरू होता है। कुछ ज़्यादा वक्त लगेगा पर मंजिल का सूरज निकलेगा। जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना लिया, फिर मुश्किल क्या और आसान क्या। जब ठान लिया तो ठान लिया, फिर मुश्किल क्या और आसान क्या।